Hi guys welcome back to another session मैं आभा भनोट लेकर आई हूँ आपके लिए करंट अफेयर्स का एपिसोड नंबर 814 आज की तारीख है 20 अक्टूबर 2020 हमारे दो चैनल्स हैं पिनेकल और Frontier IAS और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को ज़रूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है और वीडियो की एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर करना है। साथ ही साथ हमारे दोनों टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C Pinnacle online को ज्वाइन ज़रूर करना है for daily videos PDF and monthly magazine. Start करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। आपका पहला क्वेश्चन था, भारतीय बैंक संघ आईबीए के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका सही जवाब था राज किरण रॉय जी। और आपका दूसरा क्वेश्चन था, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 में भारत का रैंक क्या है? तो इसका सही जवाब था 94। स्टार्ट करेंगे आज के सेशन के पहले क्वेश्चन के साथ। भारत और श्रीलंका की द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास स्लाइनेक्स 20 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, त्रिकोमाली। स्लाइनेक्स का आठवां संस्करण एक वार्षिक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास 19 से 21 अक्टूबर 2020 तक श्रीलंका के त्रिकोमाली से आयोजित किया जाएगा। श्रीलंका की नौसेना से एसएलएन जहाज़ सायरा और गजाबाहू भाग लेंगे। स्वदेश निर्मित आईएनएस कमाटो और आईएनएस किल्तान भारतीय नौसेना का प्रतिनिधित्व करेंगे। स्लाइनेक्स का सातवां संस्करण सितंबर 2019 में विशाखापत्तनम से आयोजित किया गया था। इस अभ्यास का उद्देश्य अंतर संचालनशीलता को बढ़ाना, आपसी समझ में सुधार करना और दोनों नौसेनाओं के बीच सर्वोत्तम प्रथाओं का आदान प्रदान करना है। अभ्यास की स्लाइनेक्स श्रृंखला 2005 में शुरू हुई। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो भारत किस देश में सौर ऊर्जा पार्क स्थापित करेगा? तो इसका सही जवाब है श्रीलंका। बात करें श्रीलंका की तो इसकी कैपिटल है श्री जयवर्धनेपुरा कोटे और करेंसी है श्रीलंकन रूपी। अगला प्रश्न है, डेनमार्क ओपन 2020 में महिला एकल खिताब किसने जीता है? तो इसका सही जवाब है option number B, Nozomi Okuhara. पूर्व विश्व चैंपियन नोजोमी ओकुहारा ने महिला एकल में तीन बार की विश्व चैंपियन कैरोलिना मारिन को हराकर डेनमार्क ओपन का खिताब जीत लिया। विश्व चैंपियन भारत की पीवी सिंधु ने इस प्रतियोगिता में भाग नहीं लिया। पुरुष एकल के फाइनल में वर्ल्ड नंबर सात के खिलाड़ी डेनमार्क के एंडर्स एंटोसन ने अपने ही देश के रेसमस गेमको को हराया। इंग्लैंड के मार्क्स एलिस और क्रिस लैंगरिज ने रूसी जोड़ी व्लादिमीर इवानोव और इवान सोजोनोव को पराजित किया।
डेनमार्क ओपन के 45 वर्षों के इतिहास में पुरुष युगल का खिताब जीतने वाली यह इंग्लैंड की पहली जोड़ी है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो ईगा स्वेटेक ने सोफिया केनिन को हराकर 2020 फ्रेंच ओपन महिला खिताब जीता। वह यह खिताब जीतने वाली पहली पोलिश खिलाड़ी है। अगला प्रश्न है, दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ डीडीसीए के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका सही जवाब है option number A, Rohan Jaitley. पूर्व केंद्रीय मंत्री दिवंगत अरुण जेटली के पुत्र रोहन जेटली दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ डीडीसीए के अध्यक्ष बन गए हैं। डीडीसीए के चुनावों के लिए नियुक्त निर्वाचन अधिकारी एस के मेंदीरत्ता ने उम्मीदवारों की सूची जारी की, जिसमें अध्यक्ष पद के लिए सिर्फ़ रोहन जेटली का नाम है। इसलिए अध्यक्ष पद को लेकर कोई चुनाव नहीं हुआ। रोहन जेटली पहले से ही अध्यक्ष पद के लिए सर्वसम्मत उम्मीदवार माने जा रहे थे। रोहन जेटली के पिता अरुण जेटली डीडीसीए के पूर्व अध्यक्ष रहे थे। अरुण जेटली ने 1999 से 2013 तक 14 वर्ष डीडीसीए का अध्यक्ष पद संभाला था। अरुण जेटली का पिछले वर्ष अगस्त में निधन हो गया था, जिसके बाद दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान का नाम अरुण जेटली स्टेडियम रखा गया था। अगला प्रश्न है 19 अक्टूबर को किस देश में मदर टेरेसा दिवस मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, अल्बानिया। शांति का नोबेल पुरस्कार पाने वाली कैथोलिक मिशनरी मदर टेरेसा का जन्म 26 अगस्त 1910 को अल्बानिया में हुआ था। 19 अक्टूबर को अल्बानिया में मदर टेरेसा दिवस मनाया जाता है। अक्टूबर 19, 2003 में पॉप जॉन पॉल द्वितीय द्वारा मदर टेरेसा को दी गई बीटिफिकेशन मोक्ष प्राप्ति की मान्यता की सालगिरह है। 1979 में मदर टेरेसा को शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। मदर टेरेसा को उनके मरने के 19 साल बाद संत सेंट की उपाधि दी गई थी। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो Nobel peace prize 2020 world food programme को दिया गया है। बात करें अल्बानिया की तो इसकी कैपिटल है तिराना और करेंसी है अल्बानियन लेक। अगला प्रश्न है, भारत में पहली बार किस राज्य केंद्रीय शासित प्रदेश में हींग की खेती शुरू की गई है? तो इसका सही जवाब है option number A, Himachal Pradesh. Bharat में पहली बार हींग की खेती शुरू हुई है। हींग का पहला वृक्षारोपण हिमाचल प्रदेश के लाहौल और स्पीति में डॉक्टर संजय कुमार निदेशक C S I R I H B T द्वारा किया गया। हींग एसाफिटिडा अनादिकाल से भारतीय व्यंजनों में व्यापक रूप से उपयोग किए जाने वाले मसालों में से एक है।
अब भारत में हींग का कोई उत्पादन नहीं होता है और वर्तमान में 600 करोड़ रुपए की लगभग 1200 टन कच्ची हींग अफ़गानिस्तान, ईरान और उज्बेकिस्तान से सालाना आयात की जा रही है। इस फ़सल के आने से आयात में कमी आएगी। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश के मनाली में दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग, अटल सुरंग का उद्घाटन किया। बात करें हिमाचल प्रदेश की तो इसके नेशनल पार्क्स में आता है Pin Valley National Park, Indrakila National Park और खीर गंगा नेशनल पार्क। हिमाचल प्रदेश के गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय और सीएम है जयराम ठाकुर। अगला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय नौसेना के विध्वंसक पोत आईएनएस चेन्नई से किस क्रूज मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number B, BrahMos. Supersonic cruise missile BrahMos का भारतीय नौसेना के स्वदेश निर्मित स्टील्थ विध्वंसक आईएनएस चेन्नई से सफल परीक्षण किया गया। ब्रह्मोस मध्यम दूरी की रैमजेट सुपरसोनिक मिसाइल है, जिसे ज़मीन, पानी और हवा से दागा जा सकता है। इसे joint venture of India DRDO और रूस एनपीएम ने विकसित किया है। ब्रह्मपुत्र और मौसवा नदियों से ब्रह्मोस नाम लिया गया है। यह दुनिया की सबसे तेज सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। अगला प्रश्न है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा ग्रैंड चैलेंजेस वार्षिक बैठक GCAM 2020 के उद्घाटन समारोह को किसने संबोधित किया? तो इसका सही जवाब है option number B, Narendra Modi. प्रधानमंत्री मोदी ने grand challenges annual meeting GCAM 2020 के उद्घाटन समारोह को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा संबोधित किया। यह Bill and Melinda Gates Foundation, जैव प्रौद्योगिकी विभाग, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद और नीति आयोग द्वारा grand challenge Canada, United States Agency for International Development and Wellcome के साथ मिलकर होस्ट किया गया है। GCAM 2020 नीति निर्माताओं और वैज्ञानिक नेता को कोविड 19 पर अधिक ध्यान देने के साथ वैश्विक स्वास्थ्य समस्याओं को हल करने के लिए एक मंच पर लाएगा। इस तीन दिवसीय कार्यक्रम में विभिन्न विषयों पर पैनल चर्चा और आभासी अनौपचारिक बातचीत शामिल होगी, जैसे महामारी से लड़ने के लिए वैज्ञानिक हस्तक्षेप, महामारी का प्रबंधन और विकास को गति देना। ग्लोबल ग्रैंड चैलेंज की स्थापना 2003 में Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, C is for cat and D is for depression नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब है option number B, Kairavi Bharat Ram. Ramayan in rhyme और कृष्ण इन राइम की लेखिका कैरावी भरत राम ने C is for cat and D is for depression शीर्षक से एक पुस्तक लिखी है। पुस्तक शैक्षिक भारत द्वारा प्रकाशित की गई है।
यह पुस्तक अवसाद और चिंता जैसे मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दों से संबंधित है। अगला प्रश्न है, पहला शंघाई सहयोग संगठन एससीओ स्टार्टअप फोरम कब लॉन्च किया जाएगा? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी 27 अक्टूबर 2020। 28 अक्टूबर को होने वाली एससीओ व्यापार मंत्रियों की बैठक से पहले 27 अक्टूबर 2020 को पहली बार एससीओ स्टार्टअप फोरम शुरू किया जाएगा। फोरम एससीओ सदस्य राज्यों के बीच बहुपक्षीय सहयोग और जुड़ाव के लिए अपने स्टार्टअप इकोसिस्टम को सामूहिक रूप से विकसित करने के लिए आधारशिला रखेगा। यह एससीओ सदस्य राज्यों में स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र की सांस्कृतिक और आर्थिक विशेषताओं को समझने में मदद करेगा। स्टार्टअप इंडिया के प्रयासों को आगे बढ़ाने के लिए लगभग 40 भारतीय मिशनों में भाग लिया। अगला प्रश्न है, हाल ही में डॉक्टर जोसेफ मारथोमा का निधन हो गया। वे एक प्रसिद्ध डैश थे तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, आध्यात्मिक नेता। केरल के थिरुवल्ला में मरथोमा ईसाई समुदाय के आध्यात्मिक प्रमुख जोसेफ मारथोमा का निधन हो गया। वे 90 साल के थे। वे 2007 में मारथोमा ईसाई समुदाय के प्रमुख बने थे। उन्होंने मानवता की सेवा की और गरीबों और दलितों के जीवन को बेहतर बनाने के लिए कड़ी मेहनत की। उनके आदर्शों को हमेशा याद किया जाएगा। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो बायलेटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज लाइनेक्स 20 त्रिकोमाली में आयोजित की गई। Women single title Denmark Open 2020 Nozomi Okuhara ने जीता। Delhi and district cricket association के प्रेसिडेंट बने हैं रोहन जेटली। अक्टूबर 19 को मदर टेरेसा डे अल्बानिया में मनाया जाता है। भारत में पहली बार हींग कल्टीवेशन हिमाचल प्रदेश में शुरू की गई है। आईएनएस चेन्नई से लॉन्च की गई क्रूज मिसाइल का नाम है BrahMos. Grand challenges annual meeting GCAM 2020 को नरेंद्र मोदी ने एड्रेस किया। C is for cat and D is for depression book Kairavi Bharat Ram ने लिखी है। First ever SCO startup forum October 27 2020 को शुरू किया जाएगा। डॉक्टर जोसेफ मारथोमा, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे एक स्पिरिचुअल लीडर थे। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में हींग की खेती शुरू की गई है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, डेनमार्क ओपन 2020 में महिला एकल खिताब किसने जीता है? और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों websites S S C G Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ हमारे दोनों टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.